बहुत सारे ऐसे सेंटेंसेस हैं जिनके शुरुआत में हम बोलते हैं देखते ही देखते, जैसे कि देखते ही देखते दस बज गए, देखते ही देखते शाम हो गई, देखते ही देखते हमारी शादी को पाँच साल हो गए। इस तरह के सेंटेंसेस को इंग्लिश में बोलने के लिए in no time का यूज़ किया जाता है। In no time, in no time का यूज़ उस सेंस में किया जाता है जब कोई काम हो जाए और टाइम का पता ही ना चले। इसको सेंटेंसेस में यूज़ करने के लिए सबसे पहले आप बोलेंगे अपना कंप्लीट सेंटेंस और उसके तुरंत बाद आप बोलेंगे in no time. आप in no time को शुरू में भी बोल सकते हैं, वो भी सही है। चलिए एग्जाम्पल से समझते हैं इसको। देखते ही देखते दस बज गए। It's ten o'clock in no time. देखते ही देखते दस बज गए थे। It was ten o'clock in no time. देखते ही देखते शाम हो गई। It's evening in no time. देखते ही देखते शाम हो गई थी। It was evening in no time. देखते ही देखते वो गायब हो गया। He disappeared in no time. He disappeared in no time. देखते ही देखते वो भाग गया। He ran away in no time. He ran away in no time. देखते ही देखते वो रोने लगा। He started crying in no time. वो ये करने लगा, वो करने लगा। इस पर हमने ऑलरेडी एक वीडियो बनाया हुआ है, उस वीडियो का लिंक इस वीडियो के डिस्क्रिप्शन में दे दिया गया है, आप देख सकते हैं। देखते ही देखते सब बर्बाद हो गया। Everything was ruined in no time. Everything was ruined in no time. देखते ही देखते हमारी शादी को पांच साल हो गए। In no time five years have passed since we got married. In no time five years have passed since we got married. आप in no time को शुरू में भी लगा सकते हैं। सो गाइज, हमेशा की तरह होमवर्क की बारी। एक सेंटेंस आप सभी के लिए। देखते ही देखते खाना खत्म हो गया। आपको ये सेंटेंस इंग्लिश में ट्रांसलेट करना है और कमेंट में लिखना है। देखते हैं कितने लोग सही ट्रांसलेट करते हैं। Best of luck. So guys, आज की इस वीडियो में बस इतना ही। I hope कि आपको वीडियो पसंद आया होगा और आपको स्ट्रक्चर का यूज़ अच्छे से समझ में भी आया होगा। अगर आपको कोई भी, कोई भी डाउट हो तो आप कमेंट करके पूछ सकते हैं। तो मिलते हैं अगली वीडियो में एक नए लेसन के साथ। Till then take care.